Dear viewers, जब तक आपकी Facebook profile पे या Facebook पेज पे आपका कंटेंट रिकमेंडेबल नहीं होगा तब तक आपके वीडियोस पे व्यूज नहीं आएंगे, वो लोगों तक नहीं पहुंचेंगे। जिस भी Facebook profile पे या Facebook पेज पे कंटेंट रिकमेंडेबल होता है तो उस पे अच्छे खासे व्यूज आ जाते हैं और रीच भी बढ़ जाता है। यहाँ राइट साइड में आप देख सकते हैं एक स्क्रीनशॉट है, यहाँ आप इस प्रोफाइल को देख सकते हैं, ये प्रोफाइल जो है वो रिकमेंडेबल नहीं है। क्या प्रॉब्लम है इस प्रोफाइल में? Profile has too many violations. इस प्रोफाइल में बहुत सारे वायलेशंस है और इस प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं और कैसे आप अपने Facebook पेज और Facebook profile को चेक कर सकते हैं उस पर कंटेंट रिकमेंडेबल है या नहीं, वो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे। नीचे इस वीडियो को कर दीजिए लाइक। अगर आप चैनल पे नए हो, अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें। Facebook profile या Facebook पेज आपका रिकमेंडेबल है या नहीं वो चेक करने के लिए आपको अपने पेज या प्रोफाइल में जाना होगा। उसके बाद यहाँ अपनी प्रोफाइल में आने के बाद नीचे आपको सी डैशबोर्ड का एक ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ प्रोफाइल recommendation का एक ऑप्शन मिल रहा है, इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ आपको पता चलेगा आपकी प्रोफाइल जो है वो रिकमेंडेबल है, इस पे जो कंटेंट है वो रिकमेंडेबल है या नहीं, कोई वायलेशन तो नहीं है आपके पेज या प्रोफाइल पे, यहीं पे आप चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ मेरे सामने एक प्रोफाइल है, कामरान अशरफ इस प्रोफाइल का नाम है। नीचे आप देख सकते हो not recommendable, ये प्रोफाइल रिकमेंडेबल नहीं है। रिकमेंडेबल और नॉन रिकमेंडेबल में क्या फर्क है? जो भी कंटेंट इस पे अपलोड होगा Facebook वाले उसको बूस्ट नहीं करेंगे, लोगों तक नहीं पहुंचाएंगे। जो भी प्रोफाइल रिकमेंडेबल होती है उस पर जो कंटेंट अपलोड होता है Facebook वाले उसे न्यू यूजर्स तक पहुंचाते हैं और उसका रीच बढ़ जाता है, उसके वीडियोस पे व्यूज इंक्रीज हो जाते हैं। अब इस प्रॉब्लम का हम सोल्यूशन देखेंगे। सबसे पहले आपको इसका एक स्क्रीनशॉट लेना है। यहाँ पे स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको इस प्रोफाइल में वापस जाना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको अपनी प्रोफाइल में आना है और यहाँ पे थ्री लाइन्स पे क्लिक करके आपको नीचे आना है और यहाँ हेल्प एंड सपोर्ट का एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे और नीचे आपको report ए प्रॉब्लम का एक ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ तीन ऑप्शंस आपको मिल रहे हैं। नीचे आप कंटिन्यू टू report a problem पे क्लिक करेंगे और यहाँ आप इंक्लूड इन report पे क्लिक करेंगे और ये प्रॉब्लम आपकी प्रोफाइल पे है और यहाँ आप प्रोफाइल का ऑप्शन चूज करेंगे, नीचे आएंगे और यहाँ प्रोफाइल पे हम क्लिक करेंगे। हाँ, एक स्क्रीनशॉट पहले ही अटैच है, इसको यहाँ पे आपको क्रॉस करना है, अपलोड फ्रॉम फोन से आपको चूज करना है और अभी आपने जो स्क्रीनशॉट लिया उसको आपको चूज करना है। यहाँ चूज करने के बाद यहाँ आपको डिस्क्राइब करना है अपना इशू। यहाँ पे आपको क्या लिखना है वो मैंने पहले ही मैंने टाइप करके रखी है वो मैसेज और यहाँ पे मैंने इसको डाल दिया, आप यहाँ देख सकते हैं। और यहाँ Facebook वालों को मैंने यही लिखा है कि मेरी प्रोफाइल जो है वो रिकमेंडेबल नहीं है, मेरे से कुछ वायलेशन हुई थी मैं और मैं अपनी मिस्टेक मानता हूं, अब मेरी प्रोफाइल को रिकमेंड करें, फ्यूचर में ऐसी गलती कभी नहीं होगी। ये जो मैंने यहाँ पे लिखा मैं डिस्क्रिप्शन में भी ये डाल दूंगा, वहां से भी कॉपी करके आप यहाँ पे ये डाल सकते हैं। इसके बाद सबसे ऊपर आपको सेंड report के राइट साइड में एक एरो दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है।
Thanks your feedback helps improve Facebook तो report सेंड हो चुका है। और facebook team आपके report को देखेगी, लेकिन ये खाली एक बार आपको नहीं करना है, लगभग पाँच दस दिन के लिए आपको हर दिन दो बार, तीन बार ये report सबमिट करना है facebook team को। जब बहुत सारे रिपोर्ट्स आपके आएंगे facebook team को तो वो ज़रूरी इसको चेक करेंगे। उसके बाद आपकी facebook profile को भी रिकमेंड कर दिया जाएगा। अगर आपकी भी प्रोफाइल और आपका भी Facebook page recommendable नहीं है, उसमें कोई और प्रॉब्लम आ रही है, इस पे मैंने और एक वीडियो बनाई है कि आपकी प्रोफाइल कैसे रिकमेंडेबल होगी। अगर नॉन रिकमेंडेबल है तो यहाँ उस वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हैं। जो भी मैंने इस वीडियो में आपको बताया, I hope आपको अच्छे से समझ आया होगा। और लास्ट में फिर से ये रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो को Like कर दीजिए और चैनल पर अगर नए हो चैनल को subscribe करके रखें और बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें।